Hey everyone, welcome back to the channel. तो Unit-4 चल रही थी हमारी सोशल एंड preventive pharmacy में, तो तीन टॉपिक मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। आज हम इसमें फोर्थ टॉपिक देखेंगे जिसका नाम है National Family Welfare Programme, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इस टॉपिक को समझते हैं और ज़्यादा लेंथी नहीं करेंगे, आसानी से समझ में आ जाए। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को जो है इसमें मेंशन किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि, uh, the first country to initiate a national family planning programme in 1952 was India. ठीक है, तो इंडिया ने जो है सबसे पहले इस प्रोग्राम को जो इनिशिएट किया था और नाम दिया था national family planning, uh, programme in 1952। तो जो नेशनल फैमिली जो वेलफेयर प्रोग्राम है इसी को जो है नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम भी बोलते हैं। ठीक है, तो क्या 1952 में जो इंट्रोड्यूस किया गया था by the government of India. Concept की हम बात करें कि, अ, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट क्या है मेन, तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। The concept of, uh, welfare is linked to the quality of life. जो वेलफेयर हमारा जो वर्ड है, ठीक है, तो इससे इसका मतलब ये है कि क्वालिटी ऑफ लाइफ, यानी वेलफेयर का कॉन्सेप्ट है क्वालिटी ऑफ लाइफ, कि लाइफ की जो क्वालिटी है वो कितनी अच्छी है। It covers educational, nutritional, hygiene, welfare for women E T C. तो यहाँ पे ये जो वेलफेयर जो प्रोग्राम है, ठीक है, तो इसके अंदर क्या है काफ़ी चीज़ों को कवर किया जाता है। जैसे एक तो एजुकेशन हो गया, न्यूट्रिशन हो गया, हाइजीन हो गया और बाकी वेलफेयर फॉर वुमेन, ठीक है, बाकी वुमेन्स की जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है, ठीक है, तो उसको भी जो है कवर करना। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो क्या कवर की जाती है, अ, फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम के अंडर। और नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करें, this programme is centrally funded, the state receive 100% funding from the central government for this. तो ये जो प्रोग्राम है वैसे तो क्या है सेंट्रली जो फंडेड होता है और बाकी जो स्टेट, हर स्टेट में इस प्रोग्राम को चलाया जाता है, तो उनको जो 100% जो फंडिंग है वो मिलती है, हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, है ना, इस प्रोग्राम के लिए। एक और पॉइंट की हम बात करें, in order to encourage families to adopt the small family values the services are given at each door step. तो यहाँ पे क्या है अलग अलग जो परिवार रहते हैं तो उनको क्या एनकरेज किया जाता है कि वो क्या है छोटा परिवार रखें, ठीक, यानी ज़्यादा बच्चे ना करें, अपनी फैमिली को जो है छोटा रखें, ठीक है। और बाकी ये जो सर्विसेज है एनकरेज करने की, तो उन्हें घर घर जाके जो है बताया जाता है कि परिवार को छोटा रखो, यानी छोटा परिवार तो सुखी परिवार, ठीक है। तो इस तरह के जो कैंपेन्स वगैरह भी चलाए जाते हैं। तो ये तो इसका कॉन्सेप्ट हो गया। अब एम्स और ऑब्जेक्टिव की और बात कर लेते हैं कि क्या इसके एम और ऑब्जेक्टिव है। तो सबसे पहले कि जो स्मॉल फैमिली एडॉप्शन है उसको जो प्रमोट करना, ठीक है, छोटा परिवार रखना। To provide all eligible couples with a sufficient supply of contraceptive, ठीक है, तो जितने भी जो एलिजिबल कपल्स हैं, ठीक है, तो उनको जो है, अ, कॉन्ट्रासेप्टिव की जो है सफिशिएंट सप्लाई प्रोवाइड कराना, है ना। और आपको पता तो होगा कॉन्ट्रासेप्टिव्स क्या होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है to address the social and cultural barriers to the implementation of the program by using the means of interpersonal and mass communication.
तो ये जो प्रोग्राम है तो इसके अंदर क्या है, काफ़ी सारे बैरियर्स भी होते हैं, सोशल एंड कल्चरल बैरियर्स भी होते हैं, क्योंकि लोगों को बोला जाता है कि परिवार को छोटा रखो तो वो उनमें भी क्या है कुछ टेंशन हो जाती है कि हम क्यों छोटा परिवार रखें, ठीक है, हमारे मन होंगे उतने बच्चे कराएँ। लेकिन इस प्रोग्राम को जो है इम्प्लीमेंट करने के लिए ये जो सोशल और जो कल्चरल जो बैरियर्स हैं इनको हटाना बहुत ज़रूरी रहता है, ठीक है, उनको ध्यान में रखते हुए इस प्रोग्राम को जो है चलाना रहता है। बाकी क्या है, जैसे उनके घर घर जाकर लोगों को बताना और बाकी मास कम्युनिकेशन के थ्रू भी क्या है इस प्रोग्राम को जो है प्रमोट किया जाता है। तो ये सारे के सारे इसके एम्स और ऑब्जेक्टिव हो जाते हैं इस प्रोग्राम के। इस प्रोग्राम के अंदर कुछ गोल्स वगैरह भी रखे गए थे, उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला गोल है कि to reduce birth rate from 29 per thousand to 21, ठीक है। तो यानी बर्थ रेट को रिड्यूस करना, कितना रिड्यूस करना कि अगर थाउजेंड पे 29 है, ठीक है, तो हम 29 को जो है 21 कर दें। सेकंड हमारा reduce the death rate from 10 to 9 per thousand, ठीक है, तो अगर 10 है तो उसे जो है 9 कर दिया जाए, इतनी डेथ रेट को कम करना थाउजेंड लोगों में से। फिर हम बात करते हैं to reduce family size from 4.2 to 2.3, तो फैमिली साइज को 4.2 से 2.3 तक रिड्यूस करना। नेक्स्ट हमारा इसमें है goal to raise couple protection rate from 43.3 to 60 percent, ठीक है, तो प्रोटेक्शन रेट को जो है बढ़ा बढ़ावा देना यानी रेज करना उसे, तो कितना 43 43.3 से सिक्सटी परसेंट तक उसे जो है रेज करना। और फिर हमारा एक और पॉइंट है इसमें, तो reduce net reproduction rate from 1.48 to 1, ठीक है, तो 1.48 से 1, ठीक है, तो इतना रिड्यूस करना जो नेट रिप्रोडक्शन रेट है, ठीक है, तो रिप्रोडक्शन रेट को भी जो कम करना। तो ये सारे इसके गोल्स हो जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। और फिर हम बात करते हैं रोल ऑफ फार्मासिस्ट के, फार्मासिस्ट इसमें क्या कर सकता है। तो कभी कभार पूछ लिया जाता है कि role of pharmacist in National Family Welfare Programme. तो यहाँ पे हम फार्मासिस्ट की बात कर लेते हैं, तो इंपॉर्टेंट रोल है। तो pharmacist can distribute family planning literature freely so that the customer can carry it home, ठीक है। तो जो फार्मासिस्ट है वो क्या है, फैमिली प्लानिंग वगैरह के बारे में जो है हाँ लोगों को बता सकता है फ्री में, क्योंकि उसके कोई पैसे नहीं लगते। और बाकी पैम्पलेट वगैरह भी वो दे सकता है उन्हें, जो क्या है लोग अपने घर ले जाके उसे पढ़ सकते हैं, ठीक है, और समझ सकते हैं चीज़ों को। और फिर नेक्स्ट आता है इसमें pharmacist can provide a reservoir of knowledge on family planning method. तो फार्मासिस्ट को क्या है सारी चीज़ों की जानकारी होती है, ठीक है, यानी उसे हम बोल सकते हैं कि रिजर्वायर ऑफ नॉलेज, ठीक है। तो उसे क्या फैमिली प्लानिंग मेथड्स के बारे में उसे पूरा जो है ज्ञान होता है अच्छे तरीके से, तो वो क्या लोगों को दे सकता है। फिर आता है हमारा spreading the message of small family norms and it advantage, ठीक है। तो लोगों को क्या है बताना कि जो छोटा परिवार रहता है तो उसके क्या क्या नॉर्म्स होते हैं, क्या क्या एडवांटेज होते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में लोगों को पता चलेगा तभी वो क्या अपनी फैमिली को छोटा रखेंगे, अदरवाइज वो काफ़ी बड़ा कर देंगे उसे। और फिर हमारा एक और पॉइंट इसमें आता है कि बीइंग काउंसलर्स नेक्स्ट डोर, ठीक है, तो जा जाके घर घर जाके लोगों को बताओ, ठीक है। और सबसे लास्ट पॉइंट की हम बात करें help clients in making an informed choice, ठीक है, क्लाइंट्स है उनकी हेल्प करना और उनको इन्फॉर्म करना, ठीक, इन प्रोग्राम्स के बारे में, ठीक है। तो ये सारे के सारे इसके क्या है रोल ऑफ फार्मासिस्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है फैमिली वेलफेयर प्रोग्राम के बारे में। तो इतना आप लिख सकते हैं, इतना सफिशियंट है।
तो ये तो हो गया आज का हमारा टॉपिक। अब एक और इस यूनिट में टॉपिक सबसे लास्ट बचा हुआ है, जो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको कवर करा दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.